14 फरवरी 2019 को जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पर आतंकी हमला हुआ था। देश के 40 जवान शहीद हो गए थे। उसके करीब दो हफ्ते बाद 26 फरवरी की रात को भारतीय वायुसेना के 12 मिराज विमानों ने एलओसी से 80 किलोमीटर अंदर पाकिस्तान में घुसकर जैश के सबसे बड़े आतंकी अड्डों को तबाह कर दिया। इस बमबारी में 350 आतंकी मारे गए थे। बालाकोट में भारतीय वायुसेना की एक एयर स्ट्राइक से पाक इतना बौखला गया कि अगले दिन यानी कि 27 फरवरी की सुबह उसने अपने 10 लड़ाकू विमान भेज दिए। इसके बाद पाक के लड़ाकू विमानों को खदेड़ने के लिए भारतीय वायुसेना के इंटरसेप्टर प्लेन मिग 21 ने उड़ान भरी। ऐसे ही एक मिग 21 को Wing Commander Abhinandan वर्तमान में उड़ा रहे थे। उन्होंने पाकिस्तान वायुसेना के एफ सिक्सटीन विमान को मार गिराया। हालांकि बाद में मिग 21 क्रैश हो गया और पाक के कब्जे वाले कश्मीर में जा गिरा। अभिनंदन को पाक सेना ने पकड़ लिया, उनके साथ मारपीट की। लहूलुहान हालत में उनकी वीडियो शेयर किए गए। बाद में जब भारत ने दबाव बनाया तब जाकर पाकिस्तान अभिनंदन को रिहा करने पर राजी हुआ। अट्ठावन घंटे तक पाक की गिरफ्त में रहने के बाद अभिनंदन आज ही के दिन रात के नौ बजकर बीस मिनट पर वाघा अटारी बॉर्डर से भारत पहुंचे थे। बॉर्डर क्रॉस करते ही वायुसेना की टीम उन्हें पर्दे वाली गाड़ी में ले गई। भारत पहुंचते ही उनके पहले शब्द थे, अच्छा लगा। अभिनंदन की रिहाई को लेकर पाकिस्तान ने बहुत सारे नाटक किए। वहां के कुछ संगठनों ने रिहाई के खिलाफ इस्लामाबाद हाईकोर्ट में याचिका भी लगाई। देश में प्रदर्शन भी हुए। हालांकि दबाव के बाद छोड़ने पर तैयार होना पड़ा पाक को। उसके बाद भी पाकिस्तान ने उनकी रिहाई 9 घंटे तक लटकाए रखी। पहले कहा कि दोपहर 12 बजे तक लौटा देंगे, फिर बोला कि 4 बजे, बाद में कहा 6:30 बजे सौंपेंगे। आखिरकार रात नौ बजकर बीस मिनट पर अभिनंदन की भारत में वापसी हुई। इसका कारण कागजी कार्रवाई बताया जा रहा है। अभिनंदन ने मिग 21 से एफ सिक्सटीन को मार गिराया था। इससे दुनिया भर में उनकी तारीफ हुई। वो इसलिए क्योंकि एफ सिक्सटीन बहुत ही एडवांस्ड फाइटर प्लेन था जिसे अमेरिका ने बनाया था, जबकि मिग 21 रूस में बना 60 साल पुराना विमान था। भारतीय वायुसेना 1970 के दशक से मिग 21 का इस्तेमाल कर रही है।